कोई भी एग्जाम है उसमें आपको इंग्लिश में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी इस बैच के बाद। Now time for the highlights. बच्चों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम रहती है कि कहां तक रटें, कौन कौन सी काउंटेबल नाउन है, कौन कौन सी अनकाउंटेबल नाउन है। तो कुछ भी नहीं रटना, सिंपल सा फंडा है, mix the element, same noun के एलिमेंट्स को मिक्स कर दीजिए। अगर सेपरेट कर सकते हो तो काउंटेबल, अगर नहीं कर सकते तो अनकाउंटेबल। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं पेन, बहुत सारे पेन आपने लिए एक साथ, उनको मिक्स किया, वन बाय वन अलग कर सकते हो, कर सकते हो मीन्स काउंटेबल। पाउडर, कई टाइप के पाउडर आपने लिए, जैसे टाइड का हो गया, निरमा का, सबको मिक्स कीजिए, अलग कर सकते हो वन बाय वन, नहीं कर सकते, इसका मतलब uncountable. Simply passes the burden to its neighbour, अपना जो बर्डन है वो नेबर पे डाल देती है, खुद रिलैक्स रहना चाहती है। एग्जाम्पल की फॉर्म में अगर मैं यहाँ पे देखें, ये जो दो एग्जाम्पल आपको दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे एस आया है फाइव डजन और यहाँ पे एस नहीं आया। और पांच दर्जनों की बात हो रही है तो एस आना चाहिए, प्लूरल केस आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं आया। तो यहाँ पे जो क्या है, नाउन ने क्या किया, अपना बर्डन अपने पड़ोसी पे डाल दिया। लेकिन यहाँ पे ये अपना बर्डन नहीं डाल पाई, क्योंकि यहाँ पे कॉन्सेप्ट आ जाता है वॉल ऑफ प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन की दीवार का। एग्जाम्पल की फॉर्म में अगर अपने यहाँ पे देखें, वेरी फेमस एग्जाम्पल, ये जो दोनों सेंटेंसेस आपको दिखाई दे रहे हैं ये दोनों सेम ही मीनिंग दे रहे हैं, लेकिन ये यहाँ पे टू क्यों आया ये अभी तक समझ में नहीं आया। तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है वो किसका हो रहा है, प्रीपोजिशन की दीवार का। मैनर्स की फॉर्म में होता है, तो सबसे ज्यादा रेस्पेक्ट we की और सबसे कम रेस्पेक्ट आई की होती है। पॉजिटिव केस की फॉर्म में अगर मैं बात करूं तो सेंटेंस इस तरीके से जाएगा, सबसे पहले वी, सबसे लास्ट में आई, और नेगेटिव केस में सबसे पहले आई ब्लेम लेने के लिए और लास्ट में वी को रखा जाएगा। अब ये क्यों ऐसे किया जाता है, ऑर्डर ऑफ रेस्पेक्ट ये क्यों है, इसको अब अपने डिटेल में करेंगे, इसको भी नहीं रटना। तो हैव के कारण जो वी थ्री बनी होती है वो रियल में वी थ्री नहीं होता, वो रियल में आपका क्या होता है, वी वन होता है, बस वो हैव के इंपैक्ट से वी थ्री बन जाता है। आई थिंक इतनी चीजें आपके क्लियर, ये पॉइंट सारे क्लियर है ना। तो कुल मिलाकर बात क्या हुई कि जो आपका प्रेजेंट है वो ऐसा बैंक है जिसमें पीओ भी है क्लर्क भी है, तो पीओ का काम पीओ करेगा, क्लर्क का काम क्लर्क करेगा। लेकिन जो पास्ट होता है वो ऐसा बैंक होता है जिसमें ओनली पीओ होता है, तो वो पीओ का काम भी पीओ करेगा और क्लर्क का काम भी पीओ करता है। जैसे एग्जाम्पल दें, अगर बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं आपके ये जो क्लोज है, और यही चीज सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करती है। अगर क्लोज के बारे में आपको पता लग जाए ना तो आपको इंग्लिश में कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्लोज होता क्या है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होती है in the form of action. कितने टाइप के होते हैं, थ्री टाइप के होते हैं। फर्स्ट आपका होता है आईएनजी क्लोज जो एक्टिव फॉर्म में बात करता है, फिर ईडी क्लोज जो पैसिव फॉर्म में बात करता है, और एक होता है आपका third one second subject clause. Depth में एनालिसिस से पहले एक बार एक एग्जांपल लेता हूं आप लोगों के सामने जिसमें तीनों के तीनों क्लोज यूज किए गए हैं। अब यहां पे आप देखो तो ये जो आपका सीटिंग, ये अगर अपने यहां से देखें sitting next to me on the plane, जो ये है ये सीटिंग वाला, ये आईएनजी क्लोज है किसका, ओल्ड मैन का।
और ये जो अगर प्लेन के बाद में मैं यहाँ से देखूं the government use to rescue the people, ये जो है ये सेकंड सब्जेक्ट क्लोज है किसका, प्लेन का। और उसके बाद में stranded in the flood last month, ये जो है वो ईडी क्लोज है किसका, पीपल का। तो ये यहाँ पे तीनों के तीनों क्लोज यूज हुए हैं। और यहाँ पे ये सबसे बड़ी गड़बड़ होती है कि ओल्ड मैन आया, इसके बाद में is M R was were वगैरह क्यों नहीं आया, यहाँ पे सिटिंग डायरेक्ट कैसे आ गया, तो ये सबसे ज्यादा कंफ्यूजन पैदा करते हैं। अब अपनी क्लास के बाद जब आप इसका अपने पोस्टमार्टम करेंगे उसके बाद इस टॉपिक में आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी और ये टॉपिक आपका क्लियर होते ही इंग्लिश में आपको महारत हासिल हो जाएगा। आईएनजी दिखाई देते ही कि ये क्लोज है, जेरेंड है या मेन एक्शन है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बात करूं, how could teaching be possible. अब यहाँ देखते ही दिक्कत हो जाएगी कि जब भी अपने बहुत सारे सेंटेंसेस देखें जैसे he will be waiting वगैरह, तो जो आपका बी जो होता है ना वो आईएनजी से, आईएनजी एक्शन है उससे पहले आता है, लेकिन यहाँ बाद में कैसे आया, सबसे बड़ा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स के दिमाग में यहाँ पे आ जाता है। ऐसे ही एक और एग्जांपल लूं मैं यहाँ पे, his main target is playing with your emotions. अब यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सा टेंस है तो स्टूडेंट्स एकदम से बोलेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है, लेकिन प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस नहीं है, प्रेजेंट सिंपल है। क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ अगर मैं बात करूं इन दोनों में ही जो आईएनजी वाला दिखाई दे रहा है ये मेन एक्शन नहीं है, ये आपका क्या है, जेरेंड है। यहाँ पे आप बोलोगे सर क्वेश्चन वाला है, तो क्वेश्चन में भी अगर आप बात करोगे तो इस तरीके से होगा, will he be waiting, क्या वो अपना वेट करेगा, कर रहा होगा, ठीक है, will he be waiting, तो उसमें भी बी आईएनजी से पहले आता है, लेकिन यहाँ बाद में, और ये सेंटेंस दोनों के दोनों सही है, तो यहाँ पे ये दोनों क्या है, जेरेंड की फॉर्म में यूज है। अब दिक्कत ये कि सर कैसे पता करेंगे क्लोज है, जेरेंड है या मेन एक्शन है, तो कोई घबराने वाली बात नहीं है, अपनी क्लास के बाद में hundred percent clear permanent life time के लिए आपके लिए क्लियर हो जाएगा। देखें यहाँ पे सबसे पहले गेट हैव समथिंग डन, कोई चीज अपने करते हैं तो अपने को पता है, लेकिन कोई चीज किसी से करवाते हैं उस सेंटेंस को कैसे लिखा जाएगा, तो वो वाला ये केस है जो अपने कवर करेंगे। इट इज सेड दैट, आपने सेंटेंस वगैरह देखे होंगे, he is said to be an honest man, वो माना जाता है, he is believe to be, said to be कहा जाता है, एक ऑनेस्ट मैन कहा जाता है। लेकिन कई बार ऐसे भी हो जाता है, he is believe to have been waiting, he is believe to be waiting, have आ गया, हैव बीन आ गया, टू बी आ गया, मतलब परफेक्ट कॉन्टिन्यूस वगैरह इस तरीके से, ये कुछ समझ में नहीं आता, तो वो चीजें अपने इसमें कवर करेंगे, वो सेंटेंसेस आपके सारे के सारे कवर हो जाएंगे, उनका मीनिंग भी आपको आने लग जाएगा। उसके बाद में help make sentence very very important, I helped him prepare the food, मैंने उसकी हेल्प की प्रिपेयर करने के लिए, लेकिन यहाँ पे prepare the food V one कैसे आया, पहले ही हेल्प आ रखा है, वी टू आ रखा है, उसके बाद वी वन ऐसे कैसे, एक ही सेंटेंस तो पूरा हुआ ही नहीं, कंप्लीट हुआ ही नहीं, उससे पहले वी वन ही आ रहा है, वी टू आ रहा है, इस तरीके से कैसे, तो वो वाले सेंटेंसेस यहाँ पे अपने कवर करेंगे। उसके बाद में है पैसिव ऑफ क्लोज, जितना इंपॉर्टेंट क्लोज उतना इंपॉर्टेंट उसका पैसिव, ठीक है। लेकिन इसको करने का थोड़ा जो पैसिव है उसका मेथड थोड़ा अलग तरीके से वो आपको दिखाई देता है, लेकिन अपने पैसिव में भी कंफ्यूजन नहीं है, क्योंकि पैसिव भी अपने उस तरीके से रट्टाफिकेशन से नहीं करते, पैसिव भी अपने कॉन्सेप्चुअल वे में करेंगे, तो ये भी जो कॉन्सेप्ट है पैसिव का उससे डायरेक्ट आपके हो जाएंगे। उसके बाद में आईएनजी आफ्टर आईएनजी, आईएनजी के बाद में आईएनजी नहीं आ सकती, रूल्स वगैरह पढ़े हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। They were enjoying swimming, ING ING आ गया, तो ऐसा कुछ नहीं है, पूरा आपका क्या चलेगा, सेंस की वे में इंग्लिश आपकी चलती है। तभी तो क्या होता है, आपने बहुत बार देखा होगा कि रूल्स आपके क्या हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। तो ये चीजें अपनी क्लास में नहीं रहेगी। अपनी क्लास में जो टेंसेज हैं उनमें भी अपने स्ट्रक्चर भी नहीं रटते, डायरेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद में working of modal to, very very important. To as a modal जब वर्क करता है तो कैसी वर्किंग रहती है, अदर मॉडल्स की तरह ही रहती है, थोड़ा सा डिफरेंस है। ये फ्री एंड फ्रेश सब्जेक्ट की डिमांड नहीं करता, मॉडल ऑफ कनेक्शन है। उसके बाद में to plus V one versus to plus verb I N G. To के बाद में वी वन आती है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन आजकल देख रहे हैं कि टू के बाद में वर्ब की I N G form भी आ जाती है। कैसे? तो टू की दो वर्किंग होती है, एक वर्किंग टू एज ए आपका मॉडल वर्क करता है, एक टू आपका एज ए प्रीपोजिशन। जब मॉडल की तरह वर्क करेगा तो टू के बाद वी वन आएगा, जैसे will, cell, can वगैरह सबके पास क्या बाद में क्या होता है, वी वन आता है। और एज ए प्रीपोजिशन वर्क करेगा डायरेक्शन को बताएगा, तो कोई एक नाउन टाइप चीज जेरंड कैसे यहाँ पे आता है, किस तरीके से आता है, उसको अपने डिटेल में करेंगे। उसके बाद में टू वर्सेज एंड, दोनों ही कनेक्शन का काम करते हैं, लेकिन क्या डिफरेंस है वो यहाँ पे अपने देखेंगे, ठीक है। ये मॉडल ऑफ कनेक्शन है, ये आपका डायरेक्ट कनेक्टर है। उसके बाद adjective case versus passive case, ये भी समझ में नहीं आता। जैसे एग्जांपल लिया मैंने, द डोर वाज क्लोज्ड, दरवाजा बंद था, एक तो ये हो गया, इस तरीके को ऐसे लिखेंगे द डोर वाज क्लोज, एक दरवाजा बंद किया गया था किसी के द्वारा, उसको भी उसी तरीके से लिखेंगे, लेकिन किस तरीके से पता लगे कहाँ पे active sorry adjective case use हुआ है और कहाँ पे पैसिव केस यूज है, तो वो यहाँ पे अपने डिटेल में करेंगे। उसके बाद नाउन वर्सेज एडजेक्टिव, नाउन और एडजेक्टिव में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है, तो सिंपल सा क्वेश्चन पूछना है इसमें कि कोई चीज या मतलब कैसा है या कैसी है, ये डायरेक्ट आप पूछो, इसका अगर आंसर आपको मिल गया तो इसका मतलब एडजेक्टिव, अगर उसका आंसर नहीं मिला और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो क्या, तो उसका मिल गया तो नाउन। जिस तरीके से मैं बोलूं ही इज एजुकेटेड, वो कैसा है, पढ़ा लिखा है, आंसर मिला बिल्कुल सही adjective. He is a doctor, वो डॉक्टर, वो कैसा है, डॉक्टर है, वो कैसा है, डॉक्टर है, फीलिंग नहीं आई, वो कैसा है, डॉक्टर जैसा है, फिर तो जज जाता है यहाँ पे, लेकिन वो क्या है, डॉक्टर, इसका मतलब नाउन। उसके बाद में एडजेक्टिव वर्सेस एडवर्ब, ये भी बड़ा कंफ्यूजन है। तो कोई चीज कैसी है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कोई चीज कैसी है एडजेक्टिव, फिर वो कैसी कैसी है ना तो एडवर्ब, और कैसी वैसी है एडवर्ब, वैसी ऐसी है, ऐसी जैसी है, वो सारी की सारी क्या रहेगी एडवर्ब। तो ये अपने सुनते भी हैं कि एक बार फर्स्ट टाइम एडजेक्टिव आता है फिर एडवर्ब आती है, लेकिन ऐसा भी नहीं है, कई बार बहुत सारे एडजेक्टिव साथ में देखें तो वो भी चीजें अपने यहाँ पे सीखेंगे। विच वर्सेस दैट, दोनों जो की तरह वर्क करते हैं, लेकिन किस तरीके से वर्क करते हैं। विच आपका डायरेक्ट रिलेटिव प्रोनाउन है, डायरेक्ट आपका क्या ले लेता है, हेल्पिंग वर्ब ले लेता है, मॉडल वगैरह ले लेता है। लेकिन व्हाट जो है ना, पूरे जो आपका एक सेंटेंस है उसको एक एलिमेंट बना देता है। तो इस तरीके से और भी बहुत सारे हैं जिनको अपने यहाँ पे स्टडी करेंगे। इतना ही नहीं है, ये तो आपको नॉर्मल जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो पॉइंट्स दिखाए हैं, और भी बहुत ज़्यादा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपने कवर करेंगे, मतलब पूरी इंग्लिश निचोड़ डालेंगे। What is included in the course?
Zero to advance English, zero level से एडवांस लेवल तक आपको इंग्लिश करवाई जाएगी। एडिटोरियल एक्सपेरिमेंट, एडिटोरियल के एक्सपेरिमेंट करवाए जाएंगे जिसमें एडिटोरियल से कैसे इंग्लिश बनाते हैं वो सिखाया जाएगा, और एडिटोरियल से क्वेश्चन पेपर कैसे तैयार किया जाता है, कैसे एग्जामिनर तैयार किया करता है आपके जो क्वेश्चन पेपर है वो यहाँ पे सिखाया जाएगा। मतलब एग्जामिनर लेवल पे आपको तैयारी करवाई जाएगी, तो स्टूडेंट लेवल तो बहुत नीचे रह जाएगा, तो श्योर सिलेक्शन है। पैटर्न हैंडलिंग करवाई जाएगी, वेरियस पैटर्न, नए नए जो पैटर्न्स आते हैं उनको कैसे हैंडल करना होता है, क्वेश्चन पेपर सोल्व करवाए जाएंगे और बीच बीच में आपके डाउट सेशंस भी चलेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, और अपना जो Telegram Channel है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है उसको भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पे भी वॉइस चैट की फॉर्म में आपके डाउट सेशन चलेंगे और क्विजेस वगैरह भी वहां पे अपलोड की जाएगी।